लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें barkatbutique को और क्लिक करें बेल आइकन पर, ताकि सिलाई से रिलेटेड कोई भी वीडियो आप मिस ना कर सकें।
Hello friends, welcome to my channel. आज हम आपको बुकरम पर गला कैसे बनाते हैं ये बताने वाले हैं। मैं आज आपको बुकरम पर गले की कटिंग और stitching दोनों ही बताने वाली हूँ। तो उसके लिए हमने ये बुकरम ली है। बुकरम मैंने जो ली है ये 10 इंच चौड़ी ली है, इसको मैंने बीच से डबल कर लिया है। अब हम बंद भाग की तरफ से गले की कटिंग करेंगे। कटिंग के लिए हम गले की चौड़ाई अगर हम 5 इंच पहनते हैं तो हाफ लेंगे उसका 2.5 इंच, अगर हम 6 इंच चौड़ा गला पहनते हैं तो उसका हाफ लेंगे 3 इंच। मैं यहाँ पर 5 इंच चौड़ा गला बनाने वाली हूँ, उसके लिए हमने 2.5 इंच पर निशान लगा लिया है। लंबाई का भी वही है कि अगर आप गला 6 इंच का तैयार पहनते हैं तो उसमें आधा इंच प्लस कर लें और इस तरह से एक चौकोर निशान लगा लें। अब हम डिज़ाइन काटेंगे तो स्वीट हार्ट नेक मुझे काटना है, उसके लिए हम आधे से ज़्यादा लेकर और उसमें गोलाई करके इस तरह से बनाते हैं। ये देखिए, बंद भाग की तरफ हल्की सी हम चोच बनाते हैं और जिधर हमने चौकोर निशान लगाया है उधर गोलाई करते हैं, फिर कटिंग कर देते हैं। ये देखिए, इस तरह से हमने कटिंग कर ली है, कितनी परफेक्ट कटिंग हुई है। अब हम बाहर की तरफ से एक एक इंच फालतू बुकरम काटेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमने एक एक इंच फालतू बुकरम काट ली है, यानी हमने बुकरम पर गले की कटिंग कर ली है। अब हम इसको कपड़े पर लगाएंगे। तो पहले हम इसको वेस्ट कपड़े पर लगाते हैं, जो सूट में से बचा हुआ कपड़ा होता है उस पर। ये देखिए, ये हमने सूट का बचा हुआ कपड़ा ले लिया है। इस पर हम गले को रखेंगे और इस पर हम मशीन से सिलाई लगाएंगे, कच्ची सिलाई। हम चाहें तो ये सिलाई हाथ की सुई से भी लगा सकते हैं या फिर मशीन से भी। सबसे पहले तो हम इस गले को इस तरह से रख लेंगे। बिल्कुल सही से रखना है हमें, इसको फैलाना या सिकोड़ना नहीं है, कहीं गला फैल ना जाए या अंदर को सिकुड़ ना जाए, इसलिए बिल्कुल सही से गले को रखकर हम इसमें चौक से निशान लगा लेंगे दोनों तरफ। ये देखिए, इस तरह से चौक से निशान लगा लेंगे ताकि सिलाई लगाते वक्त हमारा गला फिसले नहीं। अब हम इसमें मशीन से सिलाई लगा देंगे। ध्यान रखें, आप हाथ की सुई से भी लगा सकते हैं ये सिलाई।
इस तरह से। ये देखिए हमने सिलाई लगा ली है, यानी जो हमारा गला है वो कपड़े पर सिल लिया है हमने। अब हम आधा आधा इंच एक्स्ट्रा काटेंगे बाहर की तरफ से कपड़ा और उसको मोड़कर सिलाई लगा देंगे। ध्यान रखें बाहर वाला ही कपड़ा काटना है, अंदर वाला नहीं काटना है। पहले अंदर वाले की कटिंग बाद में होती है। इस तरह से हमने गला तैयार कर लिया है। ये देखिए, अब हम इस गले को बीच में से मोड़कर इसमें हम निशान लगाएंगे, क्योंकि अब ये हमें सूट पर लगाकर सिलना है। इस तरह से बीच में से मोड़ेंगे बराबर और बिल्कुल बीचों बीच हम चौक से निशान लगा लेंगे। इस तरह से कुटका लगा देंगे बीच में। ये देखिए इस तरह से हमने ये निशान लगा लिए हैं बीचों बीच, थोड़ा डार्क कर लेंगे। और जैसे हमने ये निशान लगाए हैं गले में, वैसे ही निशान हमें सूट में लगाने हैं। गले में उल्टी तरफ लगाते हैं और सूट में हम सीधी तरफ निशान लगाते हैं। सूट को इस तरह से मोड़कर बंद भाग की तरफ इस तरह से हम निशान लगा लेंगे। कुटका भी लगा देंगे जैसे हमने गले में लगाया है। और इस तरह से सूट पर हम गले को रखेंगे। एक बात हमें याद रखनी है कि गले को हम थोड़ा सा नीचे की तरफ रखते हैं। ये देखिए इस तरह से, और बीचों बीच हम इसमें सिलाई लगा देंगे। कच्ची ही सिलाई लगाते हैं हम, ये बड़ी सिलाई बिल्कुल बीचों बीच। हाथ की सुई से भी कच्चा कर सकते हैं आप इसको। और इसके बाद वैसे तो हमें नापने की ज़रूरत नहीं है, हमारा गला बिल्कुल बीच में लगा होगा, लेकिन हम फिर भी एक बार नाप लेते हैं कि हमारा गला टेढ़ा तो नहीं है। देखिए इस तरह से, तो ये देखिए बिल्कुल बराबर हमारे गला भी बराबर आ रहा है और सूट भी बराबर आ रहा है। इसका मतलब हमारा गला बिल्कुल सही लगा है। देखिए बिल्कुल बराबर है यहाँ से। अब हम इसमें सिलाई लगाएंगे। तो जैसा था ये इसको वैसे ही रख लेंगे। और अब हमें जो सिलाई लगानी है वो बुकरम पर लगानी है। बहुत ज़्यादा बुकरम पर हमें चढ़ा के सिलाई नहीं लगानी है, बिल्कुल सुई की नोक के बराबर चढ़ानी है सिलाई। और इस तरह से हम सिलाई लगाते चले जाएंगे। ये देखिए ऐसे। और ये हमने गला जो है वो सूट पर लगा लिया है। अब अंदर की तरफ हम आधा आधा इंच कपड़ा छोड़ते हुए कटिंग कर देंगे और कटिंग करने के बाद हल्के हल्के इसमें कट लगा देंगे। सिलाई से पीछे की तरफ ही लगाएंगे कट, सिलाई ना कट जाए। और अब इस गले को अंदर की तरफ पलट देंगे। देखिए इस तरह से।
अब हम इसमें कच्ची सिलाई लगाएंगे मशीन से ही। ये देखिए इस तरह से जो सूट का कपड़ा है इसको बाहर की तरफ खींचते हुए इस तरह से हमें खींचना है। और ये जो सूट का जो खिंचाव होता है ये हमारी तरफ नहीं होना चाहिए, ये मशीन की तरफ होना चाहिए, नहीं तो गले में झोल आ जाता है। और इस तरह से हम सिलाई लगा लेंगे पूरे गले में। ये देखिए अब हम इसमें एक सिलाई लगाएंगे बिल्कुल किनारी पर। ये तो कच्ची सिलाई लगाई है हमने, और जो अब सिलाई लगाएंगे वो लगाएंगे हम पक्की सिलाई, बिल्कुल किनारी पर लगाएंगे। फिनिशिंग के लिए वो सिलाई लगाई जाती है। ये देखिए ऐसे पूरे गले में लगा लेंगे। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि सिलाई से रिलेटेड या मोहरी डिज़ाइन से रिलेटेड कोई भी वीडियो आप मिस ना कर पाएँ। ये देखिए इस तरह से सिलाई लगा ली है और ये सिलाई लगने के बाद गले में एकदम से ही फिनिशिंग दिखने लगती है। अब हम इस गले में तुरपाई कर लेंगे और तुरपाई करने के बाद हम ये जो कच्ची सिलाई है इसको उधेड़ देंगे। ये देखिए तुरपाई होने के बाद कितनी फिनिशिंग के साथ हमारा ये गला बनकर तैयार है। हमने तुरपाई कर ली है और तुरपाई करने के बाद हमने इसकी कच्ची सिलाई को उधेड़ दिया है। इस तरह से हमारा बहुत ही फिनिशिंग के साथ गला बनकर तैयार है। I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। और हाँ, आप भी ये bukram ka gala ज़रूर ट्राई करें। Thank you.